नमस्कार, जो लोग गवर्नमेंट सर्वेंट और AIRFORCE STATION TEZPUR पे आना चाहते हैं, कैसे यहाँ तक पहुँचे और RTC SSB SALONIBARI में कैसे पहुँचे, मैं आपको आज इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा किस तरह यहाँ तक पहुँच सकते हैं। AIRFORCE STATION और RTC SALONIBARI SSB दोनों GOROIMARI में स्थापित है। GOROIMARI आने के लिए आपको असम Tezpur पे आना होगा और कैसे यहाँ तक पहुँचे मैं आपको डिटेल पे बताता हूँ। असम के बाहर राज्य वाले लोग guwahati आने के लिए रेल के द्वारा guwahati station पहुँचना होगा, जो कि Paltan Bazaar पे है। guwahati station से आपको Tezpur आने के लिए Dekargaon station पहुंचना होगा। Dekargaon से आप GOROIMARI तक टेम्पो के द्वारा आ सकते हैं। यहाँ से सिर्फ पाँच किलोमीटर की दूरी है। और हाँ, एक बात याद रखिए, अगर आपका GOROIMARI AIRFORCE STATION या SSB पे आना है SALONIBARI पे, तो Tezpur City ना जाकर स्टेशन से ही आपको टेम्पो मिल जाएगा, जो कि लेफ़्ट साइड की ओर मुड़ते हैं और राइट साइड की तरफ Tezpur जाते हैं। इसलिए आपको राइट साइड ना जाके लेफ़्ट साइड की तरफ टेम्पो लेके जाइए। वहाँ से पाँच किलोमीटर की दूरी है और एक बंदे का सिर्फ तीस रुपये का किराया लेता है। आप आसानी से SALONIBARI पहुँच सकते हैं और Tezpur AIR FORCE STATION TEZPUR पहुँच सकते हैं। बहुत ही आसानी है, कोई गाड़ी की दिक्कत भी नहीं है। अगर, अगर कोई प्लेन के द्वारा अगर guwahati आना चाहते हैं तो लोग एयरपोर्ट पहुंच सकते हैं। यहाँ से आपको बस Tezpur के लिए मिल जाएगा। उसके लिए आपको Paltan Bazaar जाना होगा। और आप चाहते हैं आप ट्रेन के द्वारा अगर Tezpur पहुँचे तो Tezpur में स्टेशन नहीं है, Dekargaon पे है, जो कि RTC SSB SALONIBARI और AIR FORCE STATION TEZPUR के बीच में Dekargaon station पड़ता है, जो कि राइट साइड Tezpur जाना पड़ता है और लेफ़्ट साइड SSB और AIRFORCE आना पड़ता है। यानी कि आपको आसानी से Dekargaon station से आपको टेम्पो मिल जाएगा। अगर आप guwahati से बस के द्वारा आना चाहें तो आपको Tezpur City जाना होगा। Tezpur City से भी आपको टेम्पो मिल जाएगा, जो कि बारह किलोमीटर का दूरी पर GOROIMARI है। और ये ख्याल रखिएगा, आपको GOROIMARI में उतरना होगा। बहुत ही आसानी से आपको बस मिल जाता है। और लेकिन guwahati से आने के लिए आपको Tezpur के लिए बस मिलेगा, Tezpur से आपको टेम्पो लेके आना होगा और ट्रेन से आते हैं तो Dekargaon station पहुंचना होगा। आप बहुत ही आसानी से आप पहुँचे, पहुँच जाएंगे GOROIMARI। GOROIMARI पर में स्थापित है दोनों RTC SSB SALONIBARI और AIRFORCE STATION TEZPUR। बहुत ही आसानी है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको अगर कुछ भी जानकारी चाहिए तो मेरी कमेंट पर लिखिएगा, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। और कुछ आसानी के लिए मैंने आपको एक मैप दिखाया हूँ, जो कि राइट साइड तेज़पुर जाता है और left side air force station Tezpur SSB SALONIBARI। जो देखा आपने रास्ते के सामने GOROIMARI है। तो GOROIMARI एक मार्केट है, बड़ा मार्केट है। मार्केट में ही दो रोड, एक राइट की ओर बोड़ा है, एक लेफ्ट की ओर। आसानी से आप पहुंच जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद। ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि कोई भारतीय अगर AIRFORCE में आना चाहते हैं या SSB में आना चाहते हैं तो आसानी से पहुंच सकते हैं। इसी मकसद से मैंने ये वीडियो बनाया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार, धन्यवाद।